पंजाब के राजपाल, श्री वीपी सी बद्नोर जी, पंजाब के मुख्यमंत्री, केप्टन अमरिंदर सी जी, केंद्रिय मंत्री मंदल में मेरे सहयोगी, श्री जी किशन डेडी जी, श्री अर्जुन राम मेगवाल जी, श्री सोम प्रकाश जी, संस्वत में मेरे सहयोगी, श्री स्वेत मलिक जी, कारकम में जुडे सभी आदर्णिय मुख्यमंत्री गण, जन प्रतिनीदी गण, शहीदों के परिवार जन, भाईयों और बहनों, पंजाब की वीर भूमी को, जलियावाला बाग की पवित्र मिट्टी को, मेरा अनेक अनेक प्रणाम, मा भारती की उन संतानों को भी नमन, जिनके भीतर, जल्ती आजादी की लोग को, बुझाने के लिए, अमानुएता की सारी हदे पार कर दी गई, वो मासुम बालक बालिकाएं, वो बेहने, वो भाई, जिनके सपने, आज भी, जलियावाला बाग की दिवारों में, अंकित गोलियों के निशाने में दिखते हैं, वो शहीद कुवा, जहाँ अंगिनित माताओं बेहनों की ममता छिल ली गई, उनका जीवन छिल ले गया, उनके सपनों को रोंदारा गया, उन सभी को आज हम याद कर रहे हैं, भाई यो और भेनों, जलियावाला बाग वो स्थान है, जिसने सर्दार उधम सी, सर्दार भगत सी, जैसे अंगिनत क्रांती विरों, बलिदानियों, सेनानियों को हिंदुस्तान की आजहादी के लिए, मर मिटने का हौसला दिया, तेरा अप्रील, उननी सो उननीस के वो दस मिनिट, हमारी आजहादी की लड़ाई की, वो सत्य गाता, चीर गाता बन गए, जिसके कारण, आज हम, आजहादी का अमरुत महोत सो मना पा रहे हैं, ऐसे में, आजहादी के 75 वर्ष में, जलिया वाला बाग का समारक का, आदुनिक रूप, देश को मिलना, हम सभी के लिए, बहुत बड़ी प्रेणना का अउसर है, यह मेरा सोभागी रहा है, कि मुझे कई बार, जलिया वाला बाग की इस पवित्र धर्ती पर आने का, यहां की पवित्र मिट्टी को माथे पर लगाने का सोभागी मिला है, आज जो रिनुवेशन का काम हुआ है, उसने बलीदान की अमर गाथाओं को और जीवन्त बना दिया है, यहां जो अलग अलग गैलेरी बनाई गई है, जो दिवारों में शहीदों के चित्र उकेरे गए हैं, शहीद उदम सींजी की प्रतिमा है, वो सब हमें उस काल खण में लेकर जाते हैं। जनियावला बाग नर्संहार से पहले इस्थान पर पभीत्र वैशाईकी के मेले लगते थे। इसी दिन गुरु गोविन सीजी ने सर्बद्दा भला की भावना के साथ खालसा पंध की स्थापना की थी। आजाती के 75 साल में जलियावला बाग का ये नया स्वरूप देश वाचियों को इस पवित्र स्थान के इतिहास के बारे में, इसके अतीत के बारे में बहुत कुछ जानने के लिए प्रेरित करेगा। इस्थान नई पीडी को हमेशा याद दिलाएगा कि हमारी आजादी की यात्रा कैसी रही है। यहां तक पहुचने के लिए हमारे पूर्वजों ने क्या क्या किया है कितना त्या कितना बलिदान अंगिनत संगर्ष। राष्ट के प्रती हमारे कर्तबे क्या होने चाहिए। कैसे हमें अपने हर काम में देश को सर्वो पर ही रखना चाहिए। इसकी भी प्रणा नई उर्जा के साथ इसी स्थान से मिलेगी। साथियों हर राष्ट का दाई तो होता है कि वो अपने इतिहास को संजो कर रखे। इतिहास में हुई घटना है। हमें सिखाती भी है और आगे बढ़ने की दिशा भी देती है। जलियाँ वाला बाग जैसी ही एक और विबिशिका हमने भारत विभाजन के समय भी देखी है। पंजाब के पस्षिमी और परिश्रमी और जिंदा दिल लोग तो विभाजन के बहुत बड़े भुक्त भोगी रहे हैं। विभाजन के समय जो कुछ हुआ उसकी पीड़ा आज भी हिंदुस्तान के हर कौने में और विशेश कर पंजाब के परिवारों में हम अनुभाव करते हैं। किसी भी देश के लिए अपने अतीत की ऐसी विभीशिकाओं को नजर अंदाज करना सही नहीं है। इसलिए भारत ने 14 अगस्त को हर वर्ष विभाजन विभीशिकाओं समृति दिवस के रुपें आने वाली पीडियों को याद रखें। इसलिए इसे मनाने का फैसला किया है। विभाजन विभीशिकाओं समृति दिवस आने वाली पीडियों को भी याद दिलाए गई। कि कितनी बड़ी कीमत चुकाकर हमें स्वतंत्रता मिली हैं। वो उस दर्ध उस तकलीप को समझ सकेंगे जो विभाजन के समय करोडों भारतियों ने सही थी। साथियों, गुरुबानी, गुरुबानी हमें सिखाती हैं। सुखु होवे सेव, कमाणिया, अर्थात, सुख दुसरों की सेवा से ही आता है। हम सुखी तभी होते हैं, जब हम अपने साथ साथ अपनों की पीड़ा को भी अनुभव करते हैं। इसलिए आज दुनिया भर में कहीं भी, कोई भी भारतिय अगर संकट में गिरता है, तो भारत पूरे सामर्त से उसकी मदद के लिए खड़ा हो जाता है। कोरोना काल हो या फिर अफगानिस्थान का वर्तमान संकट दुनिया ने इसे निरंतर अनुभव किया है। आपरेशन देवी शक्ति के तहट अफगानिस्थान से सेंकडों साथियों को भार लाया जा रहा है। चुनोतियां बहुत हैं, हालात मुश्किल हैं, लेकिन गुरु कृपा भी हम पर बनी हुई है। हम लोगों के साथ पवित्र गुरु ग्रंद साथ के स्वरुप को भी शीष पर रखकर भारत लाये हैं। साथियों, बीते बर्षों में देश ने अपनी इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए जी जान से प्रयास किया है। मानवता की जो सीख हमें गुरु ने दी थी, उसे सामने रखकर देश ने ऐसी परिस्तित्यों से सताये हुए अपने लोगों के लिए नए कानून भी बनाए हैं। साथियों, आज जिस प्रकार की बैस्वीक परिस्तित्या बन रही है, उससे हमें यह एहसास भी होता है कि एक भारत स्वेष्ट भारत के क्या माइने होते हैं। यह गट्नाएं हमें याद दिलाती हैं कि राष्ट के रुपे हर स्थर पर आत्म निर्भरता और आत्म विश्वास क्यों जरूरी हैं, कितना जरूरी हैं। इसलिए आज जब हम आजादी के 75 साल मना रहे हैं, तो यह आवशक हैं कि हम अपने राष्ट की बुनियात को मजबूत करें, उस पर गर्व करें। आज जादी का अमृत महोत्सव आज इसी संकल्प को लेकर कर आगे बढ़ रहा है। अमृत महोत्सव में, आज गाउं गाउं में सेनानियों को याद किया जा रहा है, उनको संमानित किया जा रहा है। देश में जहां भी आजादी की लड़ाई के महत्वपुन पड़ाव है, उनको सामने लाने के लिए एक समर्पित सोच के साथ प्रयास हो रहे हैं। देश के राष्ट नायोकों से जुड़े स्तानों को आज समर्प्षित करने के साथ ही वहां नए आयाम भी जोड़े जा रहे हैं। जलियां वाला बात की तरह ही आजादी से जुड़े दूसरे राष्टियस मारकों का भी नविनी करन जारी है। इनाबाद विज्यम में 1857 से लेकर 1947 की हर क्रांटी को प्रदस्थित करने वाली देश की पहली इंट्रेक्टिव गेलेरी इसका निर्मान जल्धी पूरा हो जाएगा। क्रांटी विर्चंद्र से कर आजाद को समर्फित यह आजाद गैलरी शसत्र क्रांटी से जुड़े उस समय के दस्तावेट कुछ चीजें उसका भी एक डीजिटल अनुभाव देंगी। इसी प्रकार कोलकाता में विपलवी भारत गैलरी के में विक्रांटी के चिन्नों को भावी पीड़ी के लिए आधुनिक तक्नीक के माध्यम से आकर्शक बनाया जा रहा है। इससे पहले सरकार द्वारा आजाद हिंद फोच के योगदान को भी इतिहास के पिछले पन्नों से निकाल कर सामने लाने का प्रयास किया गया है। अन्नमान में जहां नेता जी ने पहली बार तिरंगा फहराया उस्थान को भी नई पहचान दिये गई है। साथी अन्नमान के द्वीपों का नाम भी स्वतंतरता संगराम के लिए समर्पित किया गया है। भाई और बेनों आज़ादी के महायग्य में हमारे आदिवासी समाच का बहुत बड़ा योगदान है। जन जातिय समूने त्याग और बलिदान की अमर गाथाएं आज भी हमें प्रेणा देती है। इतिहास की कितावों में इसको भी उतना स्थान नहीं मिला जितना उनको मिलना चाहिए था जिसके वो हकदार थे। देश के नव राज्यों में इस समय आदिवासी स्वतंतरता सेनानियों और उनके संगर्ष को दिखाने वाले मुजियम पर भी काम चल रहा है। साथियों देश की ये भी आकांशा थी कि सर्वोच बलिदान देने वाले हमारे सैनिकों के लिए राष्ट्रियस मारक होना चाहिए। मुझे संतोज है कि नेशनल वार मेमोरियल आज के युवाओं में राष्ट्र रक्षा और देश के लिए अपना सब कुछ निवचावर कर देने की भावना जगा रखने है। देश को सुरक्षित रखने के लिए पंजाब सहीत देश के कोने को जो हमारे वीर सैनिक सहीत हुए है आज उनको उचीत सान और उचीत स्थन्मान मिला है। इसी प्रकार हमारे पुलीस पेड़े के लोग हमारे जो पुलीस के जवान है जो हमारे अर्दसैनिक बल है उनके लिए भी आजहादी के इतने दसकों तक देश में कोई राष्ट्रियस मारक नहीं था। आज पुलीस और अर्दसैनिक बलों को समर्पित राष्ट्रियस मारक भी देश की नई पीजी को प्रेरित कर रहा है। साथियों पंजाब में तो शायद ही ऐसा कोई गाउं ऐसी कोई गली है जहां शौरिय और सुर्वीर ताकि गाथा ना हो। गुरुओं के बताए रास्ते पर चलते हुए पंजाब के बेटे बेटियां मा भारती की तरफ तेडी नजर रखने वालों के सामने चट्टान बनकर खड़े हो जाते हैं। हमारी ये धरोहर और समुरुद्ध हो इसके लिए निरंतर प्रयास किये जा रहे हैं। गुरु नानक देव जी का 550 वा प्रकासोट्सव हो, गुरु गोविन सी जी का 350 वा प्रकासोट्सव हो, या फिर गुरु तेग बहदुर जी का 400 वा प्रकासोट्सव हो. ये सभी पढ़ाओ. सवभाग्य से बीते साथ सालों में ही आये हैं. केंद्र सरकार ने प्रयास किया है कि देश में ही नहीं, बलकि पूरी दुनिया में इन पावन परवों के माध्यम से हमारे गुरुवां की सिख का विस्तार हो. अपनी समुरुद्ध दरोहर को भावी पीडियों तक पहुचाने के लिए काम लगातार जारी हैं. सुल्तानपुर लोधी को हेरिटेज टाउन बनाने का काम हो, करतारपुर कोरिडोर का निर्मान हो, ये इसी प्रयास का हिस्सा है. पंजाब की दुनिया के अलग-अलग देशों से एर कनेक्टिविटी हो, या फिर देश भर में जो हमारे गुरुस्थान है, उनकी कनेक्टिविटी हो, उसको ससक्त किया गया है. स्वदेश दर्सन योजना के तहट, आननपूर साहथ, फतेगड साहथ, फिरोजपूर, अमृच सर, कठखड कला, कलानोर, पठ्यावा, हैरिटेज सर्कीट को विक्सित किया जा रहा है. कोशिच ये हैं कि हमारी ये सम्रुद्ध विरासत बविश्ची की पीडियों को प्रेरिद भी करती रहें, और परियटन के रूप में रोजगार का साधन भी बनें. साथियों, आज़ादी के ये अमृत काल पूरे देश के लिए बहुत महत्वपूर है. इस अमृत काल में हमें विरासत और विकास को साथ लेकर चलना होगा, और पंजाब की धर्ती हमें हमेशा हमेशा से इसकी प्रेना देती रही है. आज ये जरूरी है कि पंजाब हर स्तर पर प्रगती करें, हमारा देश चहुं दिशा में प्रगती करें. इसके लिए हमें मिलकर काम करना होगा, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास की भावना के साथ साथ हमें काम करते रहना होगा. मुझे पूरा विश्वास है कि जलियाँ वाला बाग की ये धर्ती हमें हमारे संकल्पों के लिए सतत उर्जा देती रहेगी और देश अपने लक्षों को जल्द पूरा करेगा इसी कामरा के साथ एक बार फिर इस आधुनिक्स मारक की बहुत बहुत बधाई बहुत बहुत धन्यवाद